Files को लेकर फिर से देश में बवाल मचा हुआ है। इस बीच film के डायरेक्टर विवेकअग्निहोत्री ने एक खुला चैलेंज दिया है कि दोस्तों, ये बार बार सवाल उठता है कि कश्मीर फाइल्स एक प्रोपेगेंडा film है।
तो आज मैं विश्व के सारे बुद्धिजीवियों को, इन अर्बन नक्सल्स को चैलेंज करता हूं, इन महान फिल्म मेकर जो इजराइल से आए उनको भी चैलेंज करता हूं कि Kashmir Files का एक शॉट, एक डायलॉग, इवेंट कोई अगर प्रूव कर दे कि ये पूरी तरह से सत्य नहीं है तो मैं फिल्में बनाना छोड़ दूंगा। दोस्तों, ये लोग हैं कौन जो हमेशा भारत के अगेंस्ट खड़े होते हैं? ये वही लोग हैं जिन्होंने मोपला का सत्य किसी के सामने नहीं आने दिया, जिन्हें डायरेक्ट एक्शन डे जहां लाखों हिंदू मारे गए थे उनका सत्य सामने आने नहीं दिया, कश्मीर का सत्य सामने आने नहीं दिया।
मतलब वहाँ कभी हिंदुओं का जिनोसाइड हुआ ही नहीं। तो आज मैं इन बुद्धिजीवियों और अर्बन नक्सल को चैलेंज करता हूँ और इजराइल से आए महान फिल्म मेकर को भी चैलेंज करता हूँ कि Kashmir Files का एक डायलॉग, एक शॉट या एक इवेंट कोई प्रूव कर दे कि ये पूरी तरह से सत्य नहीं है, तो मैं फिल्में बनाना छोड़ दूंगा। दरअसल Israeli film maker NadavLapid ने सोमवार को फिल्म फेस्टिवल के दौरान इसे वल्गर और प्रोपेगेंडा film बता दिया। इसी के बाद से film को लेकर विवाद हो रहा है। लैपिड ने ये बयान गोवा में तिरपनवें इंटरनेशनल film festival IFFI के समापन समारोह में दिया। विवेक ने एक वीडियो जारी किया, बोले, 700 लोगों के पर्सनल इंटरव्यूज के बाद ये film बनी है। क्या वो 700 लोग जिनके माँ बाप भाई बहनों को सरेआम काट दिया गया, गैंग रेप किया गया, दो टुकड़ों में बांट दिया गया, क्या वो सब लोग प्रोपेगेंडा और अश्लील बातें कर रहे थे? जो पूरी तरह से हिंदू लैंड हुआ करता था, आज वहाँ हिंदू नहीं रहते हैं। उस लैंड में आज भी चुन चुनकर हिंदुओं को मारा जाता है। क्या ये प्रोपेगेंडा और अश्लील बात है? यासीन मलिक अपने टेरर के जुल्मों को कबूल करके जेल में सड़ रहा है। क्या ये प्रोपेगेंडा और अश्लील बात है? उसके बाद AnupamKher ने भी एक वीडियो जारी करके कहा कि Kashmir Files का सच कुछ लोगों के गले में कांटे की तरह अटक गया है। वो ना उसे निगल पा रहे हैं ना उगल पा रहे हैं। इस सच को झूठा साबित करने के लिए उनकी आत्मा, जो मर चुकी है, बुरी तरह से छटपटा रही है। पर हमारी ये film अब एक आंदोलन है, film नहीं। इजरायल के राजदूत नाओर गिलोन ने लैपिड के इस बयान पर उन्हें कड़ी फटकार लगाई। गिलोन ने कहा, भारत की मेजबानी और दोस्ती के बदले लैपिड के बयान पर मैं शर्मिंदा हूं और माफी मांगता हूं। उन्होंने कहा, लैपिड का बयान असंवेदनशील और अभिमान से भरा हुआ है। आपको शर्म आनी चाहिए।